नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? tre 3 की परीक्षा शुरू हो चुकी है। 1 टू 5, 6 टू 8 का एग्ज़ाम हो चुका है और CUTOFF क्या होगा, सब तरफ सभी बच्चे पूछ रहे हैं CUTOFF क्या होगा। तो CUTOFF निकालना देखिए एक असंभव कार्य है, लेकिन जो भी बच्चे हमसे जुड़े हुए हैं उनको हमने एक बार जूम कॉल से हमने बात किया, एक पोल डाला आपने यूट्यूब पे, टेलीग्राम पे और व्हाट्सएप के माध्यम से जितने भी कनेक्टेड हैं सभी बच्चों से हमने एक फीडबैक लिया कि कैसा पेपर था, क्या पेपर था, कितना उनका स्कोर बन रहा है और उसके हिसाब से एक एनालिसिस किया है। हो सकता है एनालिसिस सही भी हो, गलत भी हो। एक क्योंकि जो हमारा जो एक समझ लीजिए पैकेट था स्टूडेंट्स का, उस स्टूडेंट्स के हिसाब से क्या एनालिसिस है, पेपर टफ था, मॉडरेट था, इजी था, क्या CUTOFF होना चाहिए, किस सब्जेक्ट से कितना क्वेश्चन कहाँ से आए हैं, तो उसके हिसाब से एक एनालिसिस हमने तैयार किया है। अब अगर हो सके गलत है सही है, मैं उसकी गारंटी नहीं लेता हूँ, लेकिन जो भी एक हमारे पास अवेलेबल डेटा है उसके हिसाब से हमने एक एस्टिमेट तैयार किया है। तो सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा कि क्वेश्चन का जो आपका 1 टू 5 का जो एनालिसिस है वो है कि देखिए दो तीन चीज़ का फ़र्क पड़ता है। सबसे पहले जैसे आप एग्ज़ाम दे के निकलते हैं तो आपको लगता है कि आपका बहुत सारा क्वेश्चन सही हो रहा है, ठीक है, तो बहुत सारा क्वेश्चन सही हो रहा है तो आपका जो है कि CUTOFF आप हमेशा हाई बताते हैं, CUTOFF हाई बताते हैं, ठीक है। दूसरा, जो लोग पेपर घर बैठ के एनालिसिस करते हैं, जो टीचर हैं, उनको क्या लगता है कि पेपर आसान है, तो वो भी क्या करते हैं, CUTOFF हाई कर देते हैं थोड़ा सा। ये दोनों फैक्टर बहुत मैटर करता है। जो आप एग्जामिनेशन हॉल में बैठ के आप एग्जाम दे रहे हैं उस वक्त जो प्रेशर है कि ये होगा कि वो होगा, और घर बैठ के आप जब सॉल्व करते हैं तो समझ लीजिए कि 5-6 नंबर 10 नंबर का फ़र्क ज़रूर पड़ जाता है। तो इन दोनों कारण से कई लोग CUTOFF हाई बता रहे हैं। लेकिन अगर मुझसे पूछा जाए, क्योंकि मैंने भी पेपर को देखा है, डीपली देखा है, पेपर का जो लेवल होगा वो अगर समझ लीजिए पेपर का जो लेवल है उस लेवल की अगर हम बात करें तो तीन लेवल अगर बना के चलते हैं हम लोग, टफ, मॉडरेट और इजी। तो पेपर समहाउ आपको मॉडरेट के आसपास था, थोड़ा मॉडरेट से कुछ क्वेश्चन ऊपर थे, कुछ क्वेश्चन नीचे थे। ऐसा नहीं है कि पूरा पेपर ही आसान था या पूरा पेपर ही टफ था, लेकिन मॉडरेट के आसपास पेपर लाई कर रहा था। पहला तो ये हो गया हमारा। दूसरा क्या है रीजन कि देखिए tre 1 थोड़ा टफ आया था, लेकिन लोगों को आइडिया लग गया कहाँ कहाँ से पढ़ना है। tre 1, tre 2 के बाद tre 3 में लोगों को एक पता था कि कहाँ से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, क्या पूछे जा रहे हैं, इसके कारण भी थोड़ा सा CUTOFF को ये फर्क पड़ेगा, ठीक है, कि लोग को पता चल गया था कि किस तरह से तैयारी करना है, कहाँ से तैयारी करना है। उसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट है कि एनसीईआरटी और एससीईआरटी, जिसने इसने पढ़ा है उसको जरूर फायदा हुआ होगा।
एनसीईआरटी और एससीईआरटी जिसने इसने पढ़ा है, क्योंकि कई क्वेश्चन जो थे मैंने देखा है कि एनसीईआरटी और एससीईआरटी से हूबहू पूछे गए थे, ठीक है। एक, एक ये भी बहुत फ़र्क पड़ेगा क्योंकि जिन्होंने उसको पढ़ा है एनसीईआरटी एससीईआरटी, वो उनके लिए एक एडवांटेज होगा कि मुझे इसमें आ, कुछ क्वेश्चन उनको आसान लगेगा, ठीक है। तो अब जो क्वेश्चन का देखते हैं कि क्वेश्चन कहाँ कहाँ से कितना पूछा गया था, तो देखिएगा मैथ्स का जो क्वेश्चन थे वो लगभग मुझे जो लगता है कि पंद्रह में से दस क्वेश्चन बहुत आसान थे, ठीक है। टोटल क्वेश्चन जो था इसका मैथ्स का टोटल पंद्रह थे और इजी क्वेश्चन कितने थे इसमें से, अगर इजी मुझसे पूछिएगा, मेरा जो मुझे जो अभी एनालिसिस से पता चल रहा है कि दस आसान थे, ठीक है। रीजनिंग जो है, रीजनिंग के सोलह क्वेश्चन थे और सोलह में लगभग बारह आसान थे, ये ये मुझे लग रहा है क्योंकि तीन चार टफ थे और वो भी टफ उतने नहीं थे कि बहुत ज़्यादा टफ मैं बोलूँगा। ज्योग्राफी इस बार एक रोल प्ले करेगा, जिन्होंने ज्योग्राफी में मेहनत किया होगा उनको ज़रूर फ़ायदा मिलेगा। बीस क्वेश्चन थे, बीस क्वेश्चन में से इसमें भी मैं टफ जो या टफ का भी कॉलम बना देता हूँ कि इसमें से बीस में से तीन चार ही मैं कहूँगा जो टफ आए थे, बाकी क्वेश्चन मॉडरेट लेवल के क्वेश्चन, ठीक है। उसके बाद हिस्ट्री, हिस्ट्री से आपको अट्ठारह क्वेश्चन थे और लगभग इसमें एक एडवांटेज ये है कि यहाँ बिहार से पूछे गए थे कुछ क्वेश्चन, लगभग तीन चार क्वेश्चन बिहार से पूछे गए थे। कितने आसान थे, अगर आसान की बात करूंगा मैं हिस्ट्री में, तो हिस्ट्री में बारह तेरह बहुत आसान क्वेश्चन थे, जो कि आपने अगर थोड़ा सा प्रैक्टिस किया होगा सिस्टमेटिक तरीके से तो आप उस क्वेश्चन को कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आता है हमारा करंट अफेयर्स। करंट अफेयर्स से लगभग इस बार आठ क्वेश्चन थे और आठ क्वेश्चन टफ थे। मुझे अगर इजी पूछा जाए तो मैं बोलूँगा तीन ही क्वेश्चन इजी था और पांच क्वेश्चन टफ था, ठीक है। पांच क्वेश्चन टफ में से आया था। उसके बाद ये मेरा एनालिसिस है जो बच्चों से मुझे मिला है, और क्योंकि बताऊं जो मैंने फैक्टर बताया घर आके हर पेपर आसान लगता है। इन्वायरमेंटल स्टडीज़ देखिएगा तो इन्वायरमेंटल स्टडीज़ से आपको सात क्वेश्चन था और सात में से लगभग चार पाँच आसान था। और इम्पॉर्टेंट जो रोल प्ले करता है साइंस, यहाँ से सोलह क्वेश्चन थे, सोलह में से आपको ग्यारह बारह आसान क्वेश्चन थे, ठीक है। तो जो आसान क्वेश्चन थे, टफ क्वेश्चन थे, ये रहा उसकी समरी और लगभग ये एक सौ बीस इसका होता है सम। तो ये क्वेश्चन का ब्रेकअप था, कहाँ कितना आसान था, कहाँ कितना टफ था। उसके बाद मैं जो हमने जो हमारी टीम ने मिलके बनाया है CUTOFF, तो वन टू फाइव का जो CUTOFF होगा, सीट है इस बार, ठीक है, इस सीट के हिसाब से जो CUTOFF होगा जनरल मेल उसका होगा अस्सी के आसपास CUTOFF. जो रीजन बता रहा हूं मैं CUTOFF थोड़ा सा ऊपर क्यों जाएगा, CUTOFF ऊपर जाने का रीजन यही है जो मैंने तीन चीज़ बताया कि आपको T R E one T R E two का आइडिया था, N C S C R T था, पेपर का लेवल थोड़ा सा आपको मॉडरेट की तरफ था, मतलब आसान लगभग क्वेश्चन आए थे, ठीक है। जनरल मेल का अस्सी होगा, जनरल फीमेल आपका जनरल फीमेल 75 के आसपास होगा, ई डब्ल्यू एस मेल आपका होगा 66 के आसपास, ई डब्ल्यू एस फीमेल आपको होगा लगभग 64 के आसपास, B C male 70, B C female 65 और इस तरह से आपका कट ऑफ जो है अलग अलग कैटेगरी का, पूरा कैटेगरी का हमारी टीम ने रिसर्च करके बनाया हुआ है, तो उतनी लिखने की आवश्यकता नहीं, आप इस हिसाब से अंदाज़ा लगा लीजिएगा। लेकिन चलिए मैं जब यहाँ तक पहुँचा तो आगे लिख ही देता हूँ। E B C male 63, E B C female sixty, S C male, S C male 57, S C female 55, S T male 50 और एस टी फीमेल 48। तो ये टीम ने जो बच्चों का डेटा मिला उस डेटा से एज it is seat के हिसाब से हमने एक पॉकेट साइज बनाया, कितने बच्चे अपीयर हुए हैं तो हमारे पास इतना है, और उसको हमने फॉर्मूला डाल के निकाला है, इसलिए सभी कैटेगरी का ये कट ऑफ जो आया है, ये मैं नहीं कह रहा हूँ कि सही होगा गलत होगा, लेकिन जो कट ऑफ आया है मैं एक शेयर कर रहा हूँ आपके साथ। तो लेकिन एक चीज़ जो सीखने को मिली यहाँ पे कि बहुत ज़्यादा परेशान नहीं होना है, टी आर ई वन का लेवल बहुत हाई था, लेकिन N C R T S C R T से स्टिक रही जो लोग आगे की तैयारी कर रहे हैं उसके लिए, ठीक है। ये तुम्हारा वन टू फाइव का हो गया। सिक्स टू एट का देखते हैं तो सिक्स टू एट में अलग अलग कैटेगरी, एक बार मैं कैटेगरी यहाँ लिख देता हूँ, ठीक है। कट ऑफ वन टू फाइव का हो गया, ठीक है। अब सिक्स टू एट में साइंस का अगर देखें हम लोग तो साइंस का कट ऑफ जो होगा, general male 84, general female 72, E W S male 65, ये सिक्स टू एट का है, ठीक है। Sixty five, E W S female 64, B C male 78, B C female 74, E B C 70, E B C female 65, E B C female 65, S C male 62, S C female 58, S T male 56, और एस टी मेल 50। ठीक है, ये आपको सिक्स टू एट साइंस का हो गया। साइंस के बाद <clears throat> एक बार हम लोग बाकी सब्जेक्ट्स का भी इसी के कॉम्पेरेटिवली ऐसा रहेगा, तो बहुत ज़्यादा इसमें डिटेल में नहीं जाना है, लेकिन ये कट ऑफ रहा। और जो टी आर ई 4 की तैयारी में लगे हुए हैं अभी से, इस चीज़ को ज़रूर ध्यान दीजिएगा, इस चीज़ को नेग्लेक्ट नहीं कीजिएगा। N C R T S C R T, अब N C R T S C R T अगर आपको लगता है कि आप 30 अगस्त तक पूरा कंप्लीट कर सकते हैं तो कीजिए, नहीं कर सकते हैं समरी वाली बुक पढ़ लीजिए, क्योंकि समरी वाली बुक में भी क्या किया उन्होंने कि उसमें से फैक्ट्स निकाल दिया है। आपका लेवल अगर थोड़ा बहुत है, बिल्कुल जीरो लेवल है तो एन सी आर टी को मैं कहूँगा कि पढ़िए, लेकिन थोड़ा बहुत ही लेवल है समरी वाली बुक से इसको कर लीजिए। मैथ्स रीजनिंग को इग्नोर मत कीजिए, क्योंकि मैथ्स रीजनिंग आपका जो था ये बहुत आसान आया था, जिन्होंने जिन्होंने मैथ्स रीजनिंग को इग्नोर किया उनको इस बार नुकसान हो रहा है। और मैथ्स के लिए मैं अक्सर कहता हूँ कि एक चैनल है मेरा, उसमें मैं मैथ्स पढ़ा रहा हूँ, बहुत जीरो लेवल से पढ़ा रहा हूँ। चैनल का नाम मैं लिख दूंगा ऊपर, उस चैनल को आप ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। और मैथ्स में आपको कोशिश ये करना है कि अगर tre 4 दे रहे हैं तो 15 में से 15 क्वेश्चन सही होना चाहिए। बहुत बेसिक लेवल से मैं पढ़ा के उसमें आपके लेवल को बढ़ाऊँ जाऊँगा, ठीक है। चलिए, तो ये था CUTOFF analysis, और मिलते हैं एक और वीडियो में इसके बाद।